Hey guys welcome back to my channel BeautyDoll. मैं हूँ डॉली। तो गाइस कैसे हो आप लोग? आई होप सो कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस सुबह का वक्त है और सुबह का समथिंग बज रहा होगा नौ या साढ़े नौ, इससे ज़्यादा समय नहीं हो रहा था। और वैसे भी सर्दियों का समय है तो समय का पता ही नहीं चलता है सुबह से। और आजकल तो बच्चों के स्कूल भी लेट हो गए हैं तो आ, नाश्ता पानी बनाने में, स्कूल भेजने में ही कब समय गुजर जाता है बिल्कुल भी समय का पता नहीं चल पाता। और यहाँ पर जैसे ही मैंने अपने बच्चे को स्कूल भेज दिया था वैसे ही मैंने घर की साफ़ सफाई की और उसके बाद नहा लिया था। और जैसे ही मेरा छोटा वाला बेटा सो के उठा तो मैंने कहा कि चलो बेडशीट सही कर देती हूँ और ब्लॉगिंग स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि भाई डेली की ब्लॉगिंग है, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जो मेरा डेली का रूटीन रहता है, तो वो चीज़ें आप लोगों के साथ मैं हमेशा शेयर ही करती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी जो सासू माँ हैं वो यहाँ पर तैयारी लगा रही थी, क्योंकि आज हमें बनाने थे आलू के पराठे। और आप देख सकते हैं कि जो मेरी मम्मी हैं उन्होंने धनिया मिर्ची कट कर दिया था और जो आलू है मैंने बॉईल पहले ही कर लिए थे। तो मैंने सोचा कि थोड़े ठंडे हो जाएंगे उसके बाद मैं इनको छील लूँगी। तो जब तक मेरी मम्मी ने स्टार्ट ही कर दिया था आलू छीलना, तो मैंने कहा कि चलो भाई एक दूसरे की हेल्प करा देते हैं। और वैसे भी क्या होता है ना कि सुबह के काम बहुत सारे रहते हैं, तो जिसके हाथों में जो काम पड़ता है तो वो कर लेता है, चाहे मेरे हस्बैंड हुए चाहे मेरी सासू माँ हुई। और जो मेरे काम हैं भाई वो तो ख़त्म ही नहीं होते हैं, आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि चलते ही रहते हैं, क्योंकि छोटे-छोटे बच्चे हैं, कुछ ना कुछ घर में हमेशा लगा ही रहता है। और यहाँ पर सारी तैयारी हो गई थी और मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो आलू का डो है वो रेडी हो चुका था, जिन जिसके मुझे पराठे बनाने थे। और दो मैंने दो प्रकार के डो तैयार किए हैं और यहाँ पर मिर्च वाला और बिना मिर्च वाला, और आटा जो है मैं मैंने वो पहले ही लगा लिया था और आटे को थोड़ा सा ढक कर भी रख दिया था, क्योंकि आटे को अगर पहले से मार लो और ढक के रख दो तो क्या होता है ना कि आटा सेट हो जाता है और पराठे बहुत अच्छे बन जाते हैं। और सारी चीज़ें रेडी थी, बस मुझे अब पराठे सेकने थे। तो चलिए चलते हैं और पराठा सेकना स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैंने चिमनी को ऑन कर लिया था। थोड़ा सा मैं चिमनी के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि ब्लॉग जो था चिमनी का मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया ही था। आ, लेकिन उसमें क्या था कि मुझे लग रहा था कि चिमनी थोड़ा सा हाईएस्ट पॉइंट पे लग गई है। और मैं पहले आपको दिखा देती हूँ कि मेरा बच्चा जो है बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, <laughs> मतलब नीचे खड़े होके मेरे कपड़े खींच रहा था।
तो मैंने उसको फिर थोड़ा सा ले लिया था, आप लोगों के साथ हाय हेलो हो गई उसकी और फिर उसके बाद मैंने छोड़ दिया था खेलने के लिए और उसको भी नहला धुला के तैयार कर दिया था। वैसे भी सुबह से बच्चों को अगर नहला धुला के तैयार कर दो ना तो ये समझ लो कि बच्चे खेलते रहते हैं, कोई फिर ये नहीं रहता है कि बारह बज गए, एक बज गया और बच्चे हमारे ऐसे ही घूम रहे हैं। तो मैं सुबह से ही अपने दोनों बच्चों को रेडी कर देती हूँ। बड़ा वाला तो रेडी होके चला ही जाता है स्कूल, नहा धो के जाता है। कभी भी मैं उसको स्कूल से आके नहीं नहलाती हूँ, हमेशा वो नहा के ही स्कूल जाता है। बाई चांस की बात होती है कि वो उसकी तबीयत ठीक ना हो तो मैं बिना नहाए स्कूल भेज देती हूँ, लेकिन लौट के फिर वो नहा ही लेता है, वो बाई चांस होता है। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने पराठा सेकना स्टार्ट कर दिए थे और सबसे पहले मैं बिना मिर्च के पराठे बनाऊँगी अपने बच्चों के लिए, उसके बाद मैं मिर्च वाले सेकूँगी। और थोड़ा सा मैं चिमनी के बारे में बता रही थी कि थोड़ा सा चिमनी मुझे लग रहा था कि हाईएस्ट पॉइंट पे लग गई है और कहीं ऐसा ना हो कि वो दिक्कत करे। तो मैं आपको केवल नॉलेज दे रही हूँ कि वो लग रहा था हमें कि वो हाईएस्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है। बढ़िया अच्छे से काम कर रही है, कोई भी दिक्कत नहीं है हम लोगों को। और वाकई में मतलब कुछ भी हम बनाते रहें तो ज़रा भी बस इधर उधर नहीं होती है और अच्छे से वर्क कर रही है, अच्छे से काम चल रहा है और कोई भी दिक्कत परेशानी है नहीं है। और हम पहले ही बोल रहे थे कि अगर कोई दिक्कत परेशानी लगेगी तो लोगों को बुला के सही कर लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो इसलिए फाइनली वो उसी जगह सेट हो गई है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि बढ़िया गर्मा गर्म पराठे जो है वो मैंने सेकने स्टार्ट कर दिए थे और बहुत ही अच्छे सिक रहे थे। और बिल्कुल भी मेरे पराठे मैं जब भी बनाती हूँ तो बाई चांस रेयर केस होता है कि कभी फट जाएँ, मतलब बनाते बनाते, लेकिन हमेशा बहुत अच्छे से बन जाते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं। भाई मुझे पसंद है जिस प्रकार की, मैं उस प्रकार से ही बनाती हूँ और मुझे आलू के पराठे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद हैं। और वैसे भी अभी सर्दियाँ चल रही हैं ना, तो ऐसी चीज़ें खाने में बहुत मज़ा आता है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। लेकिन क्या होता है ना कि गर्मा गर्म होने चाहिए ना, तभी जाके ये चीज़ें खाने का मज़ा अलग होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे हस्बैंड बढ़िया रायता बनाते बनाते डांस कर रहे थे और मैंने थोड़ी सी रिकॉर्डिंग कर ली थी। और उसके बाद थोड़ा सा गेट जो है वो चिमनी में अटक रहा था, तो वही देखने लग गए थे, क्योंकि उन्होंने बहुत दिन बाद किचन में मेरा मतलब मेरी हेल्प की है, तो इसलिए उन्हें पता नहीं था कि यहाँ पर ये गेट जो है वो अटक रहा है। लेकिन मुझे तो पता था क्योंकि मैं हमेशा ही काम करती हूँ तो मैं तो ध्यान से करती हूँ, तो वो इसलिए उसको बहुत ध्यान से देख रहे थे। फिर उसके बाद उनका रायता बनाना हो गया था स्टार्ट। वैसे तो मैं ही बनाने वाली थी रायता, लेकिन जब उन्होंने देखा कि समय बहुत ज़्यादा हो गया है और उन्हें भूख भी लगने लगी थी और इन चीज़ों में देखिए समय तो लगता ही है, चाहे भाई मैं बनाऊँ या कोई भी <laughs> बनाए, समय तो लगता ही है और इसलिए समय मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लग गया था, इसलिए वो आ गए थे मेरी थोड़ी सी हेल्प कराने के लिए। और यहाँ पर मैं पराठे सेकती जा रही थी और वो बढ़िया से रायता बना रहे थे और वो कोई भी चीज़ बनाए तो बड़े मन से बनाते हैं और अच्छा बनाते हैं और मुझे तो बहुत पसंद आ जाता है खैर। और मेरे भाई लोगों ने भी खाया है उनके हाथ का तो वो लोग भी तारीफ़ करते हैं, तो इसलिए मुझे लगता है कि हाँ वो बहुत अच्छा बना लेते हैं। और यहाँ पर पराठे जो है वो लगभग हो गए थे रेडी, मतलब बन ही गए थे। और उसके बाद गाइस फाइनली मेरा जो मन था वो आराम से था, तसल्ली से था कि छत पे बैठ के आज हम लोग हल्की हल्की धूप में आ, खाना खाएँ और गर्मा गर्म पराठों के मज़े लें। तो किचन वगैरह भी ऐसी ही छोड़ दी थी मैंने और मेरे हस्बैंड को भूख लग रही थी, मैंने आपको पहले ही बताया। तो हम सारा खाना लेके आ गए थे ऊपर छत पे और ज़्यादा धूप नहीं थी और सर्दी तो बढ़ ही गई है, तो इसलिए भाई पूरे भरपूर मज़े लेने के लिए आ गए थे सर्दी के छत पे और बहुत मज़ा आ रहा था भाई छत पे खाना खाने में। और शायद ही है मैंने पहली बार फर्स्ट टाइम जो है खाना छत पे बैठ के खाया होगा। पता नहीं मेरा आज मन कर रहा था कि आराम से छत पे बैठ के खाना खाते हैं सभी लोग। और मैंने एक बार बस अपने हस्बैंड से बोला और वो तुरंत रेडी हो गए, उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, सीधे सामान ऊपर मेरी हेल्प करा दी थी ऊपर सामान चढ़वाने में और हम लोग यहाँ पर बैठ के खाने लग गए थे। और ये है गाइस मठा, और बहुत ही ताज़ा मठा था, मतलब सामने एक भाभी हैं उन्होंने भैंस बाँध रखी है तो वो दे गई थी और बिल्कुल ताज़ा ही था। और मैंने सच्ची आलू के पराठों के साथ इसका बहुत ज़्यादा मज़ा लिया <laughs> और बहुत ही अच्छा लग रहा था, क्योंकि मुझे रखा हुआ मट्ठा बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे जो है फ्रेश ताज़ा मट्ठा बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं पराठे भी खाती जा रही थी और मट्ठा भी पीती जा रही थी। तो आज का जो खाना था ना वो बड़े बड़े होटलों को फेल कर रहा था मेरे लिए। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है ये सब करने में और बहुत मज़ा आता है। बस हाँ ये था कि खाना मैंने फ़र्स्ट टाइम छत पे खाया था बैठ के <laughs> शादी के पहले कभी खाया हो तो पता नहीं, लेकिन अपने घर में शादी के बाद, शादी को ही मेरी सात आठ सालें हो चुकी हैं और मैंने यहाँ पर खाया तो बहुत मज़ा आया। और फिर नीचे आके सबसे पहले मैंने किचन साफ़ की थी और सारी चीज़ों को छोड़ के, मतलब समय का बिल्कुल भी ध्यान ना देते हुए बड़े मन से खाना तसल्ली से खा के आई थी। लेकिन हाँ ये था कि नीचे जैसे किचन वगैरह साफ़ की तो टाइम ज़्यादा हो गया था, ऑफ़ कैमरा ही मैंने किचन साफ़ कर दी थी और बर्तन वगैरह जो है वो सब धुल गए थे, साफ़ हो गए थे, तो यहाँ किचन के कामों से लगभग फ्री हो गई थी। लेकिन लास्ट में रह गई थी झाड़ू लगाना, क्योंकि यशवी की जो टीचर है ना उनका भी टाइम चेंज हो गया है सर्दी के चक्कर में और बहुत परेशानी होने लग गई है। सर्दी आते ही बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लग गई है क्योंकि स्कूल के भी समय चेंज हो गए और ट्यूशन का भी समय चेंज हो गया और दिन भी छोटे हो गए हैं तो पता ही नहीं चलता है कि कब सुबह हो जाती है, कब शाम हो जाती है। और हम लेडीज़ों के जो काम है ना, वो तो वाकई में चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, कुछ भी हो, ख़त्म होने का नाम ले ही नहीं सकते हैं। पर एक बात ये है कि मुझे सर्दियों में बहुत ज़्यादा नींद आती है। गर्मियों में तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन सर्दियों में बहुत नींद आती है। ये लगता है कि थोड़ा सा खाना पीना खा के आराम कर लो, सो लो। तो यहाँ पर काम करने के बाद मैं थोड़ा सा यही सोच रही थी कि आराम कर लूँगी। और मेरा जो छोटा वाला बेटा है ना, वो तो सो ही नहीं सकता जब तक मैं उसे ना सुलाऊँ। और आप देख सकते हैं कि वो पोछे के साथ उधर पे खेल रहा था। फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा आराम किया और शाम हो गई थी। शाम को ऐसी पाँच, साढ़े पाँच बज गया था और जैसे ही उठी तो मैंने यहाँ पर चाय बनाई है और आप देख सकते हैं चाय है बहुत सारी और थोड़ी सी नमकीन रखी सबके लिए। बहुत सारे लोग आए थे घर पे। कौन कौन है वो तो अभी मैं आपको <laughs> दिखाई दूँगी कि कौन कौन हमारे घर की चाय की चुस्कियाँ लेने के लिए आया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे लोग हैं। मेरी मम्मी हैं और मेरी सबसे बड़ी वाली नंद है और मेरा छोटा वाला भाई है, वो भी आ गया था छुट्टी पे। और यहाँ हम सब लोग चाय का आनंद लेने के लिए बैठ गए थे। और वैसे भी अभी सर्दियाँ हैं ना तो सर्दियों में यार कोई भी चीज़ हो बड़ा अच्छा लगता है खाने में। और वैसे भी एक से एक चीज़ें आती हैं सर्दियों में खाने के लिए, मतलब सब्जी से रिलेटेड भी बात कर लो या फिर कुछ भी खाओ, बड़ा मज़ा आता है। और शायद यही रीज़न है कि मेरा जो वेट है वो सर्दियों में बढ़ ही जाता है, क्योंकि मैं कंट्रोल नहीं कर पाती हूँ। मैं वैसे तो हमेशा ध्यान दिए रहती हूँ कि हाँ मेरा वेट ना बढ़े, लेकिन सर्दियों में तो भाई बढ़ ही जाता है। दो चार किलो इधर उधर हो ही जाता है, <laughs> पता ही नहीं चलता कि कब वेट बढ़ गया। और यहाँ पर फिर मैं गाय सबके साथ बैठ गई थी चाय पीने के लिए और चाय का मज़ा लेने के लिए, क्योंकि सर्दियों में चाय पीना बहुत ही अच्छा लगता है। और वैसे भी मुझे तो चाय पीना वैसे ही बहुत ज़्यादा पसंद है, आप लोगों को पता ही होगा गाइस। और यहाँ फिर मैंने सबके साथ बैठ के चाय नाश्ता की और गप्पे सप्पे किए। तो गाइस मैं अब अपने ब्लॉग का यहीं पर एंड करूँगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.